विकास की कौमों के लिए पहले भी लड़ाई लड़ी अब भी लड़ रहे हैं आगे भी लड़ते रहेंगे उसमें कोई नराजगी की क्या बात हो उसमें सरकार से अलग होना की कोई बात नहीं सरकार के उपर को चुप पार्टी नित्रतों ने फैसला कर दिया, पार्टी नित्रतों को फैसला सभी मानते हैं अमरे पार्टी में, यही तो हमरे पार्टी खुब है समिंद्र करिमियों के मामले को पहले विदा के रूप में मैंने इस मामले को प्रयास किया इनको नियमित हो और उसके बाद में कैबिनेट की मंत्री परसी जो पहली बैटर गोई उसमें ही मैंने इस मामने को रखा था मेरे साथ है राजिस्तान के वन ये प्राणा मंत्री हैमाराम जी चौधरी इनसे बात करेंगे जैसल मेर आये हैं सरकार की तीन साल का जशन मनाया जा रहा है सरकार किस तरह पूरी जो है खरी उतरी है तीन साल में आपके निजरी से आप क्या कहना चाहेंगे सरकार पूरी तरह से सफल है यह जबाब देई पारदर्सी समय दिन सी सरकार है और इस तीन साल में जो काम हुए है वो बेमिसाल है सेवाई करम है सेवाई दर्म है इस वावना से काम कर रहे हैं इसमें कोई आपको निजरिये में जो अभी तीन साल जो है आने वाले दो साल और कि इससे भी बैतर होंगे यह बीज़ काम होए निस से भी ज्यादा काम होंगे आपको तीन साल मत्री नी बनाएगा आपको तीन साल महरूम रखा किया जब की आप अच्छा हुआ नहीं मनायाद मेरे उपर जिम्मेदारी कम थी इसलिए मैं आराम से तीन साल गुजारे अब जिम्मेदारी ज़्यदा आई यह ज़्यदा मैंत करने पड़ेगी एक लास बात जो है जो आने वाले सारा कॉंगरेस रिपीट होगी सरकार रिपीट होगी तो किसको आप मुख्यमत अरे यह सब आई कमान तैह करता है और गोडाउन का लास जैसल मेरे में गोडाउन का भी है और किस तरह उसका प्रिज्वेशन हो जाने किस तरह कंजर विसे होना चीए तो इसको मेरे को समझने तो दो पूरा देखने तो दो यह थे यह थे एमारामदी चौधरी जो बता रह लिए आने वाले दोस्तार में भी भेतर काम होंगे जो रुकेवे काम पूरे होंगे और सरकार आने वाले जो चुनावा में उसमें भी रिपीट होगी और सरकार जो है कॉंग्रेस जो है उसका जो कौन लड़ेगा किस मुख्यमंति होगा यह सब निर्णे हाई कमान करेगा विमल भाडिया जैसल मेर राजिस्तान तक के लिए